Hey guys what's up I am sure कि आज के दिन आप सब लोग बहुत ज्यादा खुश होंगे। bitcoin का प्राइस $35,000 तक पंप हो चुका है। इनफैक्ट यहां पे फेस्टिव सीजन्स चालू हो चुके हैं, त्योहार चालू हो चुके हैं। आज के दिन है दशहरा। जैसे भगवान श्री राम ने रावण के ऊपर, जो बुराई के ऊपर जीत हासिल की थी, बुराई का नाश किया था, वैसे ही bitcoin ने आज के दिन जो नेगेटिव एंटिटीज थी मार्केट में, जो बेयर्स थे, उनका नाश कर दिया, उनको जला दिया, राइट? बिकॉज आपने पा, पास्ट एक दो महीने में बहुत देखा होगा, बहुत सारे लोग मार्केट में आ चुके थे, नेगेटिव बोल रहे थे कि भाई अभी मार्केट से दूर रहो, मार्केट में आने की जरूरत नहीं है। वो लोग अब कुछ दिन तक मार्केट में आपको दिखेंगे भी नहीं। इसका रीजन आप सबको पता है, bitcoin ने एक अच्छा खासा पंप $35,000 तक पंप लिया है। और मैं आपको यहां पे विथ डेट बता रहा हूं, आप मेरे स्क्रीन पे देख पा रहे हो, हमने यहां पे डिस्कस किया था, डेट भी आप देख लो, 22 अक्टूबर, आज से एग्जैक्टली तीन दिन पहले, राइट? बिकॉज हम तो यहां पे कोई हवा में बात नहीं करते, हम यहां पे फोकस करते हो ऑन चार्ट्स। अगर आप यहां पे देखते हो 22 अक्टूबर को एक चार्ट मैंने आपके साथ शेयर किया। इस चार्ट में हमने क्या डिस्कस किया था आप यहां पे देखिए, मैंने आपको बोला था कि bitcoin price has broken the upper channel trend line, right? यहां पे अगर आप देखो bitcoin का प्राइस काफी टाइम से एक चैनल में मूव कर रहा था। और अगर आप देखने जाओ, हमने यहां पे चार्ट में सबसे पहले 22 अक्टूबर, कितनी हुई आज, 24, राइट, दो दिन पहले मैंने यहां पे आपको अपडेट किया था कि देखो bitcoin ने यहां पे ब्रेकआउट किया है और इस ब्रेकआउट के बाद यहां पे आप देख सकते हो अगर कंफर्मेशन मिल जाता है $47,000 is the next target. आप यहां पे देखिए, मैंने ये भी बोला था कि भाई ऐसा नहीं होगा कि भाई एक ही कैंडल बन जाए $47,000 तक पहुंच जाए। यहां पे आप देखो this will not happen in one shot but eventually आज के दिन आप देखो क्या हुआ, आज के दिन यहां पे bitcoin का प्राइस, उस टाइम पे bitcoin का प्राइस कितना था, तीस हजार डॉलर, बत्तीस हजार डॉलर। आज आप यहां पे देखो bitcoin का प्राइस यहां पे $35,000 पहुंच चुका है। This is the power of technical analysis. जो भी अर्जेंट अपडेट आती है सबसे पहले आपको यहां पे जो भी अर्जेंट news होती है वो भी सबसे पहले यहां पे आपको मिल जाती है। साथ में आपको पता होगा एक वीडियो हमने शेयर किया था जिसमें हमने अक्टूबर के बारे में बात की थी कि भाई अक्टूबर हिस्ट्री में अगर देखने जाए, अक्टूबर महीने का, पहली अक्टूबर का अगर आप वीडियो देखोगे ना, अक्टूबर महीना हिस्टोरिकल बुलिश रहा है, अक्टूबर महीना ग्रीन रहा है, जिसके बारे में हमने बात की। देखो क्या हुआ, राइट, एक अच्छा खासा पंप देखने मिला। साथ में आप देखो हमने यहाँ पे एक कॉइन के बारे में डिस्कस किया था। कब हमने डिस्कस किया था, यहाँ पे मैंने 8 अक्टूबर के वीडियो में आपके साथ ये कॉइन शेयर किया था। उस कॉइन का उस टाइम पे प्राइस क्या था, डॉलर जीरो पॉइंट थ्री एट। आज उस कॉइन का प्राइस क्या चल रहा है, dollar zero point six, two X double हो गया, राइट। कितने दिन में, 8 से 24, मतलब 16 दिन के अंदर अंदर ये मीना प्रोटोकॉल यहाँ पे डबल हो गया, जो हमने यहाँ पे सजेस्ट किया था, राइट। तो ये सारी चीज आपको यहाँ पे अंधाधुन अगर करोगे कि हाँ भाई ये बंदा नेगेटिव बोल रहा है मार्केट के बारे में, तो अब मार्केट का कुछ नहीं होगा, छोड़ दो मार्केट का, राइट। छोड़ना चाहो छोड़ दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, राइट। एक दो बंदे मार्केट से चले जाएंगे, मार्केट को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लोग यहाँ पे टिके रहेंगे वो डेफिनेटली प्रॉफिट करेंगे, जो आपने यहाँ पे देखा है, राइट।
तो आपको किस डायरेक्शन में जाना है, अंधाधुन की डायरेक्शन में जाना है या फिर चार्ट्स टेक्निकल एनालिसिस को देखना है, वो अब आपको खुद को डिसाइड करना पड़ेगा, राइट। मैं उसमें बोलने वाला कोई नहीं होता हूं। अब हम डिस्कस करते हैं कि आगे यहाँ पे ये पंप क्यों आया, इसके बारे में ईटीएफ के बारे में हमने डिस्कस, तीन रीजंस है, तीन रीजंस मैं आपको बताऊंगा। चार्ट bitcoin का क्या बोल रहा है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो अब मेरे स्क्रीन पे जो आप चार्ट देख रहे हो, this is the chart of bitcoin, right. Bitcoin in a one day time frame. अब यहाँ पे देखिए ये चार्ट कितना सही से काम कर रहा है। यहाँ पे आपने देखा जब bitcoin का प्राइस यहाँ पे अराउंड डॉलर ट्वेंटी सेवन थाउजेंड पे था, यहाँ पे फिबोनाची अगर हम जब bitcoin सिक्सटी नाइन थाउजेंड तक गया हुआ था, वहां से लेके bitcoin जब पंद्रह हजार पांच सौ तक गया, राइट, वहां तक अगर हम एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करें ऊपर से लेके नीचे तक, तो यहाँ पे एग्जैक्टली आप देख सकते हो इस पॉइंट पे कौन सा है ट्वेंटी सेवन थाउजेंड डॉलर्स पे ये यहाँ पे फिबोनाची का एक 0.786 which is a very important level, right. वहां पे उसने एक सपोर्ट बनाया, थोड़ा सा उसके नीचे भी गया। अब उसके बाद हमें क्या देखने मिला, वहां से जो पंप आया डायरेक्टली नेक्स्ट लेवल कौन सा 35,000 तक, 36,000, आई थिंक फ्यूचर्स के चार्ट में 36,000 तक bitcoin चला गया, राइट। तो यहां पे आप देख सकते हो dollar thirty five thousand nine hundred sixty is the resistance. अब क्यों यहां पे फिबोनाची का 0.618 रिट्रेसमेंट लेवल आ जाता है, तो आप क्लियरली यहां पे देख सकते हो इस लेवल पे अब क्या होगा, इसी लेवल पे bitcoin का प्राइस यहां पे मूव करता रहेगा, राइट। उसके बाद हमें यहां पे क्या देखना है, क्या bitcoin का प्राइस इस लेवल को ऊपर की तरफ ब्रेक करता है? इफ यस, अगर यहां पे bitcoin का प्राइस 35,960 को ऊपर की तरफ ब्रेक करे, वापस उसी लेवल को एज ए सपोर्ट टेस्ट करे, वहां से पंप हो, हमारा नेक्स्ट टारगेट यहां पे बन जाता है डॉलर फोर्टी टू थाउजेंड, राइट, जो आप यहां पे एज पर द चार्ट देख पा रहे हो। बट करंटली अगर कोई मार्केट में ऐसी न्यूज आ जाती है डेफिनेटली यहाँ पे देखने मिल सकता है। बट जैसे हमने डिस्कस किया यहाँ पे जिस हिसाब से bitcoin का प्राइस मूव किया साइडवेज, राइट, तो यहाँ पे 35,000 36,000 के आसपास bitcoin का प्राइस साइडवेज देखने मिल सकता है। उस टाइम पे ऑल्ट कॉइन्स में अच्छी खासी रैली देखने मिल सकती है, जिसका वीडियो मैं आपके साथ डेफिनेटली शेयर करूंगा, राइट। तो आई होप bitcoin का अभी क्या सीन है आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों अब यहाँ पे क्विकली इसके रीजंस के बारे में बात कर लेते हैं कि bitcoin का प्राइस इतना ज्यादा पंप क्यों हुआ। सबसे पहला रीजन ईटीएफ के बारे में आपको पता होगा, तो यहां पे बहुत ज्यादा चांसेस है कि एसईसी उसको अप्रूव करे, लेकिन कब तक अप्रूव करे वो अभी तक फाइनल नहीं है। लेकिन यूएस में कोर्ट ने एसईसी को एक ऑर्डर दिया, तो SEC's rejection of Grayscale's ETF bid has been overturned. मतलब यहां पे कोर्ट ने बोल दिया कि भाई एसईसी इसको रिजेक्ट ना करे, राइट, एसईसी उस, इसके ऊपर और research करे, राइट, और यहां पे अपना डिसीजन दे। तो ये एक बहुत बड़ी news बन गई, राइट। ये news पहले आ चुकी थी, बट एक पॉजिटिव news है कि यहाँ पे ईटीएफ जल्द मार्केट में आ सकता है। अब ईटीएफ जब मार्केट में आता है, अब आप यहाँ पे समझ सकते हो जो बहुत बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं जो investment मैनेज करती है, आप यहाँ पे देखिए ब्लैक रॉक, डॉलर नाइन ट्रिलियन की कंपनी है, राइट। वहां इतने ट्रिलियन के एसेट को मैनेज करती है। यहाँ पे देखो फिडेलिटी, इन्वेस्को, विजडम ट्री, ये सारी इतनी सारी यहाँ पे कंपनीज है। इतनी सारी कंपनीज अगर आप इसका टोटल करने जाओ ना, यहाँ पे 15.2 ट्रिलियन डॉलर्स की एसेट्स, ट्रिलियन, आप समझो इंडिया की जो इंडिया का जो जीडीपी है उससे ज्यादा 15.2 ट्रिलियन। जब यहाँ पे इनको bitcoin ईटीएफ का अप्रूवल अगर मिलता है तो आप समझो bitcoin के अंदर कितना investment आएगा, जिससे bitcoin का प्राइस कहां पहुंच जाएगा, राइट। इसी news की वजह, ये news अभी आई नहीं है, ये तो news यहाँ पे एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 2024 मार्च, अप्रैल, फरवरी के आसपास ये इसका अप्रूवल आ जाए। उसके बाद तो आप सोचो कहां से कहां bitcoin का प्राइस पहुंचेगा। बट अभी सिर्फ ये news कि भाई ऐसा हो सकता है, उसी news को लेकर यहाँ पे आप देखो कितना ज्यादा पंप मार्केट में हो रहा है, जो आप खुद ही यहाँ पे चार्ट में देख सकते हो, राइट। प्राइस आप खुद ही यहाँ पे देख सकते हो। साथ में यहाँ पे एक और रीजन भी बन जाता है, जो जियो पॉलिटिकल इश्यूज आपको चल रहे हैं, पता होगा इसराइल और पैलेस्टाइन का जो हमास का वॉर चल रहा है, तो वहां पे क्या हो रहा है, उसकी वजह से उनकी जो करेंसी वो डिप्रिशिएट हो रही है, नीचे आ रही है। तो जिससे लोग क्या कर रहे हैं, लोग वहां के लोग ज्यादा से ज्यादा अपनी करेंसी को कन्वर्ट करके bitcoin बाय कर रहे हैं। जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, प्रॉम्प्टेड सम investors, जो बड़े investors है, to seek assets like bitcoin. और bitcoin को वो लोग अब क्या मान रहे हैं, वो लोग bitcoin को डिजिटल गोल्ड मान रहे हैं। ब्लैकरॉक के सीईओ लैरी फिंक, वो भी इसको लेकर bitcoin ईटीएफ को लेकर काफी ज्यादा पॉजिटिव है। लैरी फिंक को दुनिया का मोस्ट पावरफुल पर्सन माना जाता है। वो जब यहाँ पे bitcoin ईटीएफ को लेकर पॉजिटिव है, आप मेरे ट्विटर पे जाके मैंने सारे डिटेल्स शेयर किए, उन्होंने क्या बोला है और सारी आपको यहाँ पे चीजें समझ में आ जाएगी। दुनिया की सबसे बड़ी एसेट मैनेजमेंट कंपनी ब्लैकरॉक, उनके मालिक Larry Fink, right, who is also known as the most powerful person in the world, वो जब यहाँ पे bitcoin ईटीएफ को लेकर पॉजिटिव है, आप समझ सकते हो इन द फ्यूचर क्या होने वाला है, राइट। तो मैंने यहाँ पे सारे रीजंस भी आपके साथ शेयर किए। बाकी दोस्तों और कोई भी अपडेट आती है सबसे पहले आपके साथ टेलीग्राम ट्विटर पे शेयर करूंगा, डेफिनेटली वहां पे आप सब्सक्राइब फॉलो कर सकते हो। बाकी दोस्तों आई होप आज का दिन आप खुशी के साथ अपनी फैमिली के साथ सेलिब्रेट करो, डेफिनेटली आपका एक अच्छा खासा profit हो। आई एम श्योर कि आप सब लोग खुश होंगे। बाकी दोस्तों आई होप आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आज का वीडियो पसंद आया डेफिनेटली वीडियो को एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब के बाद में आपको बेल आइकन भी मिल जाता है, वो भी प्रेस कर दीजिए। चलिए दोस्तों इसके साथ आज का वीडियो खत्म करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Stay safe, stay healthy, thank you, जय हिंद।